सो गाइज अभी आपको फ्रेम में ना जो चार से पाँच चीज़ें, एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये टोटल।
इसमें मेरा एक ही कैमरा है GoPro Hero 7 जिसको मैं यूज़ करता हूँ। इसकी कॉस्टिंग, प्राइस, मॉडल क्या कैसा दिखता है, Battery बैकअप सब कुछ जो है मैं आप
ये है ये है Camera Case, Ulanzi इसका कंपनी का नाम है, यू. ये रहा अपना कैमरा, जिस चीज़ के लिए वीडियो स्पेशल बन रही है। सो इधर जो है ब्लैक सेवन, मतलब GoPro hero 7 black model की आपको बैजिंग मिल जाते हैं, ठीक है। आप जितने कम एंगल में रिकॉर्ड करोगे Battery की आपको कैपेसिटी जो है Storage में भी फ़र्क पड़ेगा इससे।
गोप्रो के बारे में मैंने आपको बता दिया। कॉस्ट दोबारा से बता देता हूँ। Mic की कीमत जो Helmet में लगता है डेढ़ सौ से दो सौ रुपये, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिली। Ulanzi का केस जो मैंने बताया, कैमरे का फ्रेम जिसके अंदर अडोप्टर और कैमरा सेट होता है, उसकी नाइन फिफ्टी रुपीज़ का। उसके बाद आते हैं कैमरा GoPro Hero 7, इस कीमत पड़ी थी तो कीमत अप डाउन होती रहती है बीस अठारह, सो कुछ फर्क नहीं पड़ता। आप so hello guys, welcome back to the channel. जय हिंद जय भारत। तो आज की वीडियो होने वाली है Gopro Hero 7 जो कि मैं यूज़ करता हूँ, जिसमें मेरा एक ही कैमरा है Gopro Hero 7 जिसको मैं यूज़ करता हूँ। इसकी कॉस्टिंग, प्राइस, मॉडल क्या कैसा दिखता है, Battery बैकअप सब कुछ जो है मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो फिलहाल रिकॉर्ड करने के लिए जो है मैंने अपने हैम, Camera सेटअप में जो है ये मोबाइल का जुगाड़ किया है, क्योंकि जो मोबाइल को मैं फिलहाल यूज़ कर रहा हूँ जो कि ये Redmi Note 10 Pro, इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो इसको मैं Helmet के अंदर सेट करूंगा। अच्छे से देख लो, ये मैंने जो है सेटअप बनाया। अगर इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो बता देना, मैं डाल दूंगा। सो बड़ी रिक्वेस्ट के बाद, मतलब बहुत कमेंट्स के बाद जो मेरी पिछली वीडियो चैनल पे पड़ी है Gopro Hero 7 की फर्स्ट वीडियो रिव्यू की, सो उसी में बहुत सारे कमेंट्स थे भाई, कोई प्राइस पूछ रहा था, कोई पिन पूछ रहा था, कोई जैक अडप्टर क्या कॉस्ट है। तो सारी वीडियो मैं कवर करने वाला हूँ मैं अभी। सो एंड तक वीडियो को जरूर देखना, और इस कोई भी अलग क्वेश्चन हो आप तो Comment में डाल देना, हो सके तो मैं उसको अगली वीडियो में कवर करूंगा। तो फिलहाल मैं भाई अपना फेस नहीं दिखा सकता, मेरे पास रिकॉर्ड करने के लिए कोई बंदा है नहीं। तो मैं इसको Helmet, फ़ोन को जो है Helmet में सेट करके और पूरा जो आपको गोप्रो खोल खाल के अच्छे से दिखाता हूँ क्या है सेटअप, कितने का है, क्या कॉस्ट पड़ती है, क्या फंक्शन है, कैसे मैं यूज़ करता हूँ। तो सारी वीडियो में कवर करता हूँ। सो सीधा Helmet में सेट करके मिलते हैं।
सो गाइज अभी फ्रेम में ना आपको टोटल जो है पांच चीज़ें दिखाई दे रही है, one two three four and five. So एक एक करके मैं बताऊंगा कौन सी चीज़ को क्या बोलते हैं और क्या उसका यूज़ होता है। इन पांच चीज़ों को मिला के प्लस पे वन जो कि मेरे कैमरा, सॉरी मेरे Helmet में जो है स्ट्रिप लगी है, जिसके बिना आपको जो है कैमरा सेट नहीं हो सकता मोटो ब्लॉग सेटअप में। अगर मोटो ब्लॉग कर रहे हैं आप तो वो स्ट्रिप भी ज़रूरी है आपका मोटो ब्लॉग सेटअप तैयार करने के लिए। तो total one two three four five and six जो कैमरा में लगा हुआ है। सो धीरे धीरे सारी चीज़ों के बारे में बताऊंगा, कैमरा की फुल डिटेल दूंगा। ये कैमरा है आपका। सो अभी शुरू करते हैं इससे।
तो इसको बोलते हैं जे हुक, जैसा कि ये दिखाई दे रहा होगा जे टाइप में, जे फॉर जग टाइप में लुक देता है, तो इसको जे हुक बोलते हैं। नॉर्मली ये कैमरा परचेज करने पे नहीं आता है, परचेज करने पे जो है प्लेन आते हैं, प्लेन टाइप के इसको माउंट भी बोल सकते हैं हम, जे हुक के अलावा माउंट भी बोल सकते हैं। तो प्लेन आता है कैमरे के साथ, ऐसा जे हुक नहीं आता। तो ये मैंने जो है ऑनलाइन मंगाया था अमेजन से, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। इसके साथ में कुछ तीन चार प्रकार के आ, माउंट प्लस में इसको स्क्रू बोलते हैं, ये स्क्रू होता है टाइट करने के लिए। सो, मतलब तीन चार पाँच तरीके के तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये मेरे पास जो है एक्शन प्रो के मैंने ये मंगाए थे ऑनलाइन अमेजन से। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से खरीद सकते हैं इनको। एंड इसके बाद आते हैं इस पर, ये क्या है, ये है माइक। इसको जो है माइक बोलते हैं। इसकी जो टोटल लेंथ है लगभग एक मीटर, एक मीटर से ज़्यादा है नहीं। ये मेरे Helmet में सेम लगा हुआ है, सेम मतलब इसकी तो कॉस्ट थी डेढ़ सौ रुपये जब मैंने फर्स्ट टाइम इसको परचेज़ किया था। एंड इसके बाद जो है मैंने माइक बदल दिया था जो मेरे Helmet में लगा हुआ है। पिछले जो भी मेरे वीडियोज़ हैं, लेटेस्ट वीडियो, वो सारे दूसरे माइक से। इसकी कीमत थी डेढ़ सौ रुपये और जो दूसरा माइक मेरे Helmet में लगा हुआ है उसकी जो है दो सौ रुपये कीमत। तो दोनों की सेम लेंथ है, सेम लेंथ है और आवाज़ दोनों की ऑलमोस्ट सेम है, कुछ फ़र्क मेरे को लगा नहीं है। बाकी बिगनर के लिए भाई बेस्ट है, दो सौ डेढ़ सौ रुपये बेस्ट है, कोई दिक्कत नहीं, आवाज़ बढ़िया आती है। साउंड रिड्यूस तो पहली बात कैमरा से ही हो जाती है, तो माइक का कोई काम नहीं है। सो आगे से कुछ ऐसा दिखाई देता है ये, इसके ऊपर फोम लगा हुआ है ताकि आपकी थोड़ा डस्ट और वॉइस को साफ़ करके अंदर डाले। एंड इसके बाद एक मीटर इसकी लेंथ है और 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का नॉर्मल जाएगा, जैसा कि आप इसको फ़ोन में भी लगा सकते हैं। और कैमरा में कोई ऑप्शन नहीं है इसको लगाने का, देखो ये भी नहीं है, ये भी नहीं, नहीं है, और इधर तो कुछ है ही नहीं, चारों तरफ कुछ है ही नहीं। सो कैमरा में ये डायरेक्टली नहीं लगता है, बताऊंगा मैं किस तरीके से कैमरे में लगता है। सो इसकी कीमत डेढ़ सौ से दो सौ रुपये पड़ेगी। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा इसका, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। क्वालिटी बेस्ट है, माउंट की क्वालिटी बेस्ट है, इसकी क्वालिटी बेस्ट है, तो आप अमेजन से ले सकते हैं। और एक ख़ास बात और, जब आप ये यूज़ कर रहे हो जे हुक, तो ये पिन्स को ना इतना ज़्यादा तरीके से मत दबाओ कि ये टूट जाए। ये जो पिन्स हैं प्लास्टिक वाली, इनको ऐसे दबाना नहीं है, अगर दबाओगे तो टूट जाएगा क्योंकि काफ़ी हार्ड प्लास्टिक होता है तो दबाने में जल्दी से टूट भी जाता है। सो कोशिश करना है इसको ऐसे दबाना, बिल्कुल जितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही दबाओ, तो आपका जो है ये जे हुक सेफ रहेगा और जो है आप अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएंगे, मोटो व्लॉग सेटअप को एंजॉय कर पाएंगे। माइक की कीमत बता दी है, दोनों का जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अभी फ़िलहाल इनको साइड कर देते हैं, ये साइड कर दिया। सो गाइज अभी आते हैं थर्ड चीज़ पर, जो कि ये है, ये है कैमरा केस। यूलानजी इसका कंपनी का नाम है, U L A N Z I company का नाम है। इसका अगर मैं वेट की बात करूँ तो इसका अराउंड थर्टी फोर्टी ग्राम्स मैक्सिमम बता रहा हूँ, फिफ्टी ग्राम्स भी इसका वेट नहीं है, वेट बहुत कम होता है इसका, ताकि जो आपका Helmet सेटअप जो है पूरा भारी ना लगे, इसलिए इसका वेट एंड क्वालिटी बेस्ट है इसकी। देखो कुछ इस तरीके का, ये मेरे को पता नहीं है ये प्लास्टिक का है या फिर कोई तरीके का फाइबर है, जैसे बोलते हैं ना डेग चून, अब ये समझ में आता है प्लास्टिक का है, मेरे को वैसे प्लास्टिक का लगता है, ये काफ़ी लाइट है। ये कैमरा केस है, तो ऊपर से ऐसा है, इसके अंदर जो आप माइक का एक माउंट आता है, ठीक है, इसी में लगा हुआ आता है।
इसी आ, क्या बोलते हैं? इसी के साथ Ulanzi Case के साथ एक इधर जो एक हुक्स आता है जो अंदर फंस फंस जाता है इधर। एंड उसमें आप जो अपना Mic Camera से निकाल कर जो Mic इधर लगा सकते हैं। एंड ये बटन है, ये बटन है Camera ओपनिंग करने का बटन है, ऊपर बटन होता है तो आप बटन दबा के Camera चालू कर सकते हैं। ये इधर साइड में बटन है, इधर भी जो है Camera के मोड चेंज कर सकते हो, जैसे कि टाइम लैप्स में, फ़ोटोज़ में, वीडियोज़ में। सो इधर बटन दबाएंगे आप तो उधर आपको Camera में ऑप्शन देगा कि कौन सा आपको मोड रखना है, फ़ोटोज़ का रखना है, वीडियोज़ का रखना है, तो उसके लिए स्पेस दिया गया है। ये चार्जिंग पोर्ट के लिए दिया गया है, ये आगे जो Camera के लेंस के लिए दिया गया है। और ये Camera की जो छोटी सी डिस्प्ले होती है जिसमें आपको टाइमिंग वगैरह का पता लग जाता है। और ये साथ में इधर आपको दिखाई दे रहा होगा छोटा सा सर्कल, ये जो है Camera के आगे एक लाइट होती है जिससे आपको पता लग जाता है कि भाई Camera चालू हो रहा है या बंद हो रहा है, ठीक है। तो लाइट से आपको जो है इंडिकेट हो जाता है कि भाई मेरा Camera चालू हो गया, पता लग जाता है चालू है। और साथ में जो नीचे स्पेस दिया गया है, ये नीचे स्पेस दिया गया है Mic adapter. अभी बताऊंगा Mic adapter क्या चीज़ है। Mic adapter के लिए स्पेस दिया गया है, तो आपका पूरा सेटअप तैयार हो जाता है इस फ्रेम के अंदर। फ्रेम के अंदर जो है सब कुछ आपका आ जाता है, आपको बाहर कुछ Helmet में चिपकाने की ज़रूरत नहीं होती। सो गाइस अच्छे से देख लो, ये फ्रेम कुछ इस तरीके से का दिखता है, नीचे से ऐसा है, नीचे से ये है। अगर मैं इसमें हुक में ऐसे फंसाऊंगा, इसको फंसाने के बाद जो है टाइट कर दूंगा तो ये मेरा तैयार हो जाएगा बिल्कुल Helmet में लगने के लिए फ्रेम अच्छे से। तो कुछ इस तरीके का ये हुक लगने के बाद, हुक में अटैच होने के बाद कुछ इस तरीके का ये दिखता है। एंड जो है मैं इसको Helmet में आसानी से लगा सकता हूँ। Helmet में काफ़ी बाहर भी नहीं रहता, ये चिपका हुआ रहता है Helmet से, लोगों के फोकस में भी नहीं आता और आपका जो है Helmet मूवमेंट में या फिर नेक मूवमेंट में दिक्कत भी नहीं होती। तो इस फ्रेम का फ़ायदा ही है, ये आपकी सारी चीज़ें जो है इसी फ्रेम में रखता है, सिक्योर करके अच्छे से, सेफ भी है, ये आपका अडप्टर भी सेफ है, Camera भी सेफ है, ठीक है। सो गाइज ये फ्रेम था, ये मेरे को I think nine hundred या फिर नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड जो है अमेजन से मैंने परचेज़ किया था। नौ सौ पचास रुपये का था ये, हज़ार से कम का मिलेगा आपको। तो अमेजन से मैंने परचेज़ किया था और डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक मिल जाएगा। अब मैं यूज़ की बात करूँ तो अच्छा यूज़ है इसका मेरा, आ, मेरे को कोई तकलीफ़ नहीं हुई इसको यूज़ करते हुए, क्वालिटी अच्छी है, प्रोडक्ट अच्छा है, मजबूत है और मेरे को अभी तक कोई दिक्कत तो आई नहीं इसको यूज़ करने में। तो फीडबैक जेन्युइन दे रहा हूँ मैं। सो आप परचेज़ करना चाहे तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसको भी साइड कर देता है, अभी इसका यूज़ अच्छे से बताऊंगा किस तरीके से मैं इसको यूज़ करता हूँ। सो फिलहाल इसको साइड कर देते हैं। ये हो गई थर्ड चीज़। फोर्थ चीज़ आती है, फोर्थ एंड फिफ्थ। फोर्थ हमारा Camera, फिफ्थ ही है। अगर पहले फोर्थ बताता हूँ, उसके बाद जो है फिफ्थ का यूज़ बताता हूँ क्या चीज़ है, ठीक है भाई। सो मेन बात ये रहा अपना Camera, जिस चीज़ के लिए वीडियो स्पेशल बन रही है। सो इधर जो है ब्लैक सेवन, मतलब GoPro Hero 7 black model की आपको बैजिंग मिल जाते हैं, ठीक है।
साथ में जो आपको कुछ ये चार्जिंग पोर्ट के लिए या फिर आप इसमें जो है माइक वगैरह के लिए एच डी एम आई के लिए, ये आपको दो पोर्ट मिल जाते हैं छोटे छोटे इस पोर्ट का मेरे को यूज़ नहीं पता, सच बता रहा हूँ, मेरे को यूज़ नहीं पता इस छोटे वाले पोर्ट का यूज़ क्या है, ना ही मैंने अब तक इसका यूज़ किया है। ये वाला तो पता है, इसमें जो आपका अडप्टर ये लगता है, ठीक है, अडप्टर लगता है, बताऊँगा अभी अडप्टर। और इसके ऊपर ना ये खाली नहीं रहता, इसके ऊपर एक प्लास्टिक का कवर आता है, तो वो मैंने निकाल दिया क्योंकि जब मैं इसको फ्रेम में डालता हूँ, फ्रेम में डालता हूँ तो इधर से ना वो कैप खुल नहीं पाता है, तो इसलिए परमानेंटली मेरे को इसका कैप ये निकालना पड़ा। तो थोड़ा सा डस्ट वगैरह जाता है, पर मैं टाइम टू टाइम इसको साफ़ करता रहता हूँ, फूक मार के हवा मार के तो निकल जाता है। तो इस इसके कैमरा के ऊपर जो कवर है उसके साथ में ये इसके अंदर नहीं जाएगा, ठीक है, जाएगा तो खुलेगा नहीं है, खुलेगा नहीं तो आप चार्ज नहीं कर पाओगे इसको, माइक नहीं अटैच कर पाओगे। सो इसलिए मैंने इसका निकाल के ये इसके ऊपर का कवर जो इसकी डस्ट को रोकता है वो मैंने बाहर निकाल दिया, ठीक है। सो नीचे नीचे से कैमरा ऐसा दिखता है, नीचे ये स्पीकर है कैमरे का जो आपको ये होल दिखाई दे रहा है छोटे छोटे, ये स्पीकर है। एंड ये बटन क्या है, ये बटन भी बताता हूँ अभी क्या है, ठीक है। साथ में आ जाते हैं ये ये बटन जो यार अभी थोड़ा घिस गया क्योंकि मैं ऐसे नाखून से दबाता हूँ, इसके बटन थोड़े हार्ड से होते हैं तो उंगली से नहीं दबता, नाखून से दबता है क्योंकि बटन ज़्यादा अंदर होते हैं। तो इसके अंदर जो मेटल है ना, बटन का मेटल, ये मोड का बटन है, मोड का बटन, ठीक है। अभी इन बटन का भी यूज़ भी बताऊँगा कैसे क्या ओपन होता है। सो ये रबड़ जो है निकल गई, अभी बटन दिखने लगा है अंदर से, तो नाखून से तो कट जाती है जितनी बार मैं दबाता हूँ। सो साइड से कुछ ऐसा है, ऊपर की साइड से ये है पावर बटन, ठीक है गाइस, ये है पावर बटन जिससे आपका कैमरा चालू होता है। इससे भी कैमरा चालू होता है, इससे भी कैमरा चालू होता है, ये दोनों बटनों से कैमरा चालू होता है, लेकिन डिफरेंस बताऊंगा दोनों का क्या डिफरेंस है। एंड आगे से कैमरे की बात करें तो ये आपका कैमरे का लेंस है बारह मेगा पिक्सल, और ये डिस्प्ले है छोटी सी, इसमें जो आपको दिखा देगा कि आपकी अभी कितनी Storage बाकी है आपके मेमोरी कार्ड में। जैसे कि आपका आठ जी बी का मेमोरी कार्ड है, सोलह का है, बत्तीस का है, जैसा भी है, आठ जी बी से शुरू हो जाता है। इसमें मेमोरी कार्ड जो आप आठ जी बी जो बेसिक है उससे कम मैंने कभी डाला भी नहीं है। मैंने फर्स्ट टाइम जिसमें आठ जी बी डाला था और वो सपोर्ट हो गया था अच्छे से। अभी जो इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी सैनडिस्क का मेमोरी कार्ड क्लास टेन पड़ा है, तो आठ मैंने डाला है, वो अच्छे से डल जाता है, उससे कम का नहीं पता। दो जी बी का डालोगे तो आपका कुछ फ़ायदा नहीं है, दो चार मिनट की वीडियो मुश्किल से रिकॉर्ड होगी उसमें, सो वेस्ट है। जितना अच्छा डालोगे, मतलब एक सौ अट्ठाईस जी बी बहुत है भाई आपके लिए, ठीक है। कैपेसिटी बताऊंगा मैं कौन सा मेमोरी कार्ड कितनी कैपेसिटी ले सकता है, ठीक है। परफेक्ट कैपेसिटी नहीं रहेगी वो, राउंड ऑफ में रहेगी, ऊपर नीचे चल जाएगा आधा एक घंटा, ठीक है। सो गाइस कैमरा कुछ इस तरीका के इस तरीके का दिखता है, आगे से कुछ ऐसा है, गोप्रो का नहीं नाम अच्छे से लगा हुआ है, लिखा हुआ है। साइड से ये स्क्रीन है छोटी सी, इस पर भी इधर साइड में गोप्रो लिखा हुआ है, ठीक है।
सो अभी गाइज मैं आपको जो कैमरा चालू करके दिखाता हूँ। दो बटन से कैमरा चालू होता है। सो साइड वाला बटन बताता हूँ, मोड, ये है मोड बटन। और इससे पहले सॉरी सॉरी इससे पहले जो मैं आपको दिखा देता हूँ इसके नीचे क्या है। ये बटन आपका रह गया था, ये बटन मैंने प्रेस किया तो इसके अंदर जो है ये छोटी सी Battery निकल के आती है। Battery, ये अंदर Battery है और Battery का पत्ता है, इसको मैं खींचूंगा तो ये Battery निकल के आ गई। तो गोप्रो की Battery गाइस छोटी सी ऐसी दिखती है, काफ़ी छोटी सी है। इसके अंदर जो है ये चार पिन्स आपको नज़र आ रही होगी एंड इधर कैमरे में अंदर चार पिन से नज़र आ रही होगी। तो ये ऐसे Battery अंदर जाती है जो अटैच हो जाता है। इधर साथ में अगर आपको दिख रहा है इधर ये मेमोरी कार्ड है, ये लो मैंने ये भी निकाल के आपको दिखा दिया। सो एक सौ अट्ठाईस जी बी का सैनडिस्क का अल्ट्रा मेमोरी कार्ड है। आठ जी बी का मैंने फर्स्ट टाइम डाला था, वो अच्छे से सपोर्ट हो गया था। ये है अट्ठाईस जी बी का। और जो है मैं इसको वापस से इंसर्ट कर देता हूँ, इसमें यहाँ पर इंसर्ट होता है। अगर आप एक बार प्रेस करेंगे तो अच्छे से इसमें सेट हो जाएगा। लो हो गया सेट। एंड ये होती है Battery. तो वो Battery डालने के बाद स्क्रीन पे जो आपको एक जगह लाइट दिखेगी वो आप नोटिस कर लेना, उससे पता लग जाएगा हाँ भाई पावर सप्लाई चालू हो गया है। तो गाइस पता नहीं मैंने इसकी I think मैंने इसकी जो है ये लाइट ऑफ कर दी थी तो पावर सप्लाई का पता नहीं लग पा रहा है चालू है कि नहीं है। ओ सॉरी, मैंने Battery गलत लगाई थी इसलिए नहीं पता लगा। देखो गाइस अभी इधर जो है ब्लिंक हुआ था, इसका मतलब है कि Battery लग चुकी है और जो पावर सप्लाई कैमरा में चालू हो चुकी है। मैंने Battery Battery उल्टी लगाई थी तो इस वजह से ये चालू नहीं हुआ था, मेरे को लगा था कि मैंने ऑफ कर दिया हुआ सिस्टम को। इसको आप ऑफ भी कर सकते हैं। सो गाइस अभी फटाफट जो कैमरा को चालू करके देख लेते हैं। आ, इसका साइड बटन दबाता हूँ, इसको है बोलते हैं मोड बटन, जो कि आपके राइट साइड में दिया हुआ है। इसको प्रेस करता हूँ मैं, अभी प्रेस कर दिया, तीन बीप्स के बाद जो है कैमरा एक्टिवेट हो जाता है। सो मैंने अभी मोड बटन दबाया है, तो मोड बटन दबाने के बाद जो है मेरे सामने कुछ इस तरीके की डिस्प्ले आई है। अब आपको जो अच्छे से फोकस नहीं हो पा रही है ये डिस्प्ले, सो थोड़ी सी दिक्कत आ रही है डिस्प्ले दिखाने में, ठीक है। इधर आपका लिखा हुआ है four H and col semi colon twenty three, तो इसका मतलब ये है कि चार घंटे तेईस मिनट की वीडियो आपकी अभी बाकी है जो कि आप बना सकते हो। मतलब कि एक सौ अट्ठाईस जी बी का मेरे पास मेमोरी कार्ड डला हुआ है इस कैमरा के अंदर। और सॉरी गाइस जो है अच्छे से आपको डिस्प्ले नहीं दिख रही है, सो उसके लिए मैं सॉरी बोलता हूँ। तो इसका है चार घंटे तेईस मिनट लिखा हुआ है, मतलब कि चार घंटे तेईस मिनट की अभी रिकॉर्डिंग बाकी है जो मैं कर सकता हूँ अपने कैमरा से। एक हज़ार अस्सी पिक्सल सिक्सटी डब्लू, मतलब एक हज़ार अस्सी साठ साठ में frame per second wide angle wide angle तो तीन एंगल इसके अंदर आते हैं, तीन जो है व्यूज़ में आप देख सकते हो, ठीक है। तो चार घंटे की 128 में अभी मैं, अभी इसके अंदर काफ़ी से बहुत सारे वीडियो पड़े हैं, जो कि छः से साढ़े छः घंटे मतलब कि एक सौ अट्ठाईस जी बी में मैं छः से साढ़े छः घंटे की वीडियो रिकॉर्डिंग आराम से ले सकता हूँ, अगर मैं वाइड एंगल मोड में चला रहा हूँ। इसके तीन मोड है, ठीक है, वाइड एंगल मोड में और ये वीडियो मोड है, फोटो नहीं है, वीडियो मोड है। इसमें चला रहा हूँ तो मैं छः घंटे की एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी कार्ड में अच्छे से बड़े आराम से वीडियो निकाल सकता हूँ बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। सो अभी ये बना हुआ रहा है इधर, इसका मतलब है कि ये वीडियो रिकॉर्डिंग मोड में चालू है। इधर अपना एंगल लिखा हुआ रहा है एक हज़ार अस्सी पिक्सल साठ frame per second wide angle. Plus करूँगा तो थोड़ा सा फ्रेम बड़ा हो जाएगा, ऐसी जितना जूम करना चाहो आप कर सकते हो। इधर है सेवेंटी फोर परसेंट, देखो सेवेंटी फोर परसेंट Battery इधर कॉर्नर में लिखी हुई आ रहा है ग्रीन से, अगर दिख रही होगी अच्छे से। सेवेंटी फोर परसेंट इसकी Battery है। तो गाइस Battery की बात करूँ तो वाइड एंगल में, ठीक है, टोटल तीन एंगल है इसके। वाइड एंगल में जो भी मेरा पिछला लास्ट व्लॉग है वाइड एंगल में शूट है, और शुरू के कुछ व्लॉग है जो सुपर वाइड में, अल्ट्रा वाइड में शूट है, ठीक है। सो सुपर वाइड में आपकी Battery चलती है, जो कि टॉप तीसरे नंबर का सुपर वाइड एंगल है, उसमें आपकी Battery चलती है थर्टी मिनट्स, मतलब तीस मिनट, दो चार पाँच मिनट आप ऊपर नीचे ले सकते हो, तीस मिनट उसमें Battery चलती है। ये है वाइड एंगल, इसमें आपकी चलती है चालीस मिनट Battery. जो Battery की कैपेसिटी मैं बता रहा हूँ, चालीस मिनट Battery चलती है, ये मेरा खुद सेल्फ टेस्टेड है, चालीस मिनट आराम से चल जाती है। एंड थर्ड आता है लीनियर, ठीक है। अभी मैंने सेटिंग्स ओपन कर लिया, फोकस की वजह से गाइस जो है आपको दिख नहीं पा रही है स्क्रीन। एक हज़ार अस्सी पिक्सल ये है फ्रेम। फर्स्ट आता है लीनियर, सेकंड आता है वाइड, थर्ड आता है सुपर व्यू। देखो अभी मैं लीनियर करता हूँ, मैं जो है Camera को हिलाऊंगा नहीं, आपको फ़र्क दिख जाएगा कितना है। अभी मैंने लीनियर कर लिया है, लीनियर में कुछ जो है इतना कवर हो रहा है एरिया ना। अभी मैं जो है दूसरा कर लेता हूँ वाइड, कोशिश करूँगा Camera को ज़्यादा ना हिलाऊँ। ये वाइड एंगल है, सो गाइस दिखने में थोड़ा दिक्कत कर रहा है। और ये है अल्ट्रा, अल्ट्रा में सुपर व्यू जो है अच्छे से ऑन कर देता हूँ, सुपर व्यू, ये मैंने सुपर व्यू ऑन कर दिया। सुपर व्यू में इतना देखो यार Camera और इसके साथ में कितना स्पेस ले रहा है अच्छे से। और वाइड करता हूँ दोबारा से, वाइड में भी कैमरे के साथ में अच्छा अभी भी स्पेस ले रहा है। सो गाइज अगर इस Camera को आप जो नॉर्मली डेली ब्लॉग्स में यूज़ करना चाह रहे हैं तो वाइड एंगल या फिर लीनियर मोड जो कि वाइड से कम है, थोड़ा सा फ्रेम और छोटा हो जाएगा। लीनियर या फिर वाइड में करना चाहो तो आप अच्छे से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सुपर व्यू में भी कर सकते हो, पर डेली डेली ब्लॉग्स में जो है आपका ये अच्छे से कवर कर लेगा वाइड एंगल में। सो मैं तो वाइड एंगल में ही यूज़ करता हूँ, अगर फैमिली ब्लॉग में कर रहा हूँ, और मोटो ब्लॉग में वाइड या फिर सुपर वाइड में करता हूँ यूज़।
सो ये मेरा एक्सपीरियंस था इसको लेकर कि भाई कौन से एंगल में रिकॉर्ड करता हूँ। आप जितने कम एंगल में रिकॉर्ड करोगे Battery की आपको कैपेसिटी उतना ही मिलेगी और जो है Storage में भी फ़र्क पड़ेगा इससे। छः से साढ़े छः घंटे भी हो सकते हैं अगर आप सेम मोड में यूज़ कर रहे हो। एंड इसके बाद जो है सेटिंग्स की बात कर लेते हैं। इसमें Battery मैंने आपको बता दिया है, लीनियर मोड में आपकी फोर्टी फोर्टी फाइव चल जाती है, वाइड एंगल में आपकी फोर्टी मिनट चल जाती है, एंड सुपर वाइड में जो कि और ज़्यादा काफ़ी चौड़ा देता है उसमें आपकी Battery आधा घंटा चलती है यार, क्योंकि एक एंड Storage जो है काफ़ी बड़ी हो जाती है। फर्स्ट फर्स्ट टाइम जब मैंने जो है इसमें आठ जी बी का मेमोरी कार्ड डाला था, सैनडिस्क का ही मेमोरी कार्ड था, तो आठ जी बी के मेमोरी कार्ड में अल्ट्रा व्यू मोड में सिर्फ चौदह मिनट मैक्सिमम पंद्रह मिनट की जो है वीडियो रिकॉर्ड हुई थी। सो गाइस इससे आप आइडिया लगा सकते हो कि सुपर व्यू मोड में जो कि अल्ट्रा वाइड है इसका, उसमें आठ जी बी मेमोरी कार्ड में मेरी चौदह से पंद्रह मिनट की वीडियो रिकॉर्ड हुई थी। सो आप इससे आइडिया लगा सकते हो उसी मोड में अगर मैं आठ एक सौ अट्ठाईस जी बी में करूँगा तो कितनी की होएगी, मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, अब इसके बाकी मोड्स की बात कर लेते हैं, इसमें क्या क्या फीचर्स हैं। इसमें जो है आपको वो वो वाइड एंगल्स का मिल जाता है एंड Battery कैपेसिटी का बता दिया, फ्रेम अच्छा है भाई, वीडियो क्वालिटी अच्छी है। एंड फोटो इधर से अगर मैं प्रेस करूँगा तो ये है फ़ोटो मोड, फ़ोटो मोड जो है चालू हो चुका है वाइड में। इसका भी फ़ोटो के कैसे भी आप एंगल ले सकते हो, फ़ोटो के पर्पज़ से मैं बहुत कम यूज़ करता हूँ। यह है टाइम लैप्स, टाइम लैप्स में जो है इसकी अच्छी क्वालिटी है, ऐसी कोई दिक्कत है नहीं, आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो इसको। सो गाइस ये रहा वीडियो मोड, वीडियो में बता दिया। और जो सभी लोग भाई परेशान में रो रहे हैं कि भाई प्राइस क्या है इस कैमरे का, सो आगे से देख लो, ऐसा दिखता है, बहुत ही प्रीमियम लगता है, बड़ा छोटा सा है, आपको मुट्ठी बंद कर सकते हैं। इसी बटन से आप इसको दबाए रखेंगे कुछ सेकंड तक, दो तीन सेकंड तक, तो ये तीन बीप देगा, जैसे चालू हुआ था वैसे ही तीन बीप के बाद बंद हो जाएगा। अभी ये बंद हो गया, डिस्प्ले टच है इसकी, सो आप टच करके कर सकते हो। तो ये गाइज ये कैमरा ना हीट जल्दी हो जाता है, गोप्रो के सारे कैमरा जल्दी हीट हो जाते हैं और ऑटोमेटिक बंद भी हो जाते हैं हीट की वजह से। सो कोशिश करना आ, इसको थोड़ा बीच में रेस्ट भी देते रहो आप। तो अभी ये हीट हो रहा है, मैंने टच किया इसको तो हीट हो रहा है। कॉस्टिंग की बात करें इसकी, तो मैंने ये ये है नवंबर में लास्ट ईयर 2022 में दिवाली से पहले लिया था एंड इसकी मुझे कॉस्ट पड़ी थी ट्वेंटी टू थाउजेंड सिर्फ इस कैमरे की। गाइस सिर्फ इस कैमरे की जो मुझे ट्वेंटी टू थाउजेंड कॉस्ट पड़ी थी। इसके अलावा ये बाकी चीज़ें अलग हैं, ट्वेंटी टू थाउजेंड कॉस्ट पड़ी थी। एंड इसके रेट थोड़े बढ़ते घटते रहते हैं यार, अभी कभी अठारह का भी मिलने लगता है, कभी उन्नीस का भी, कभी बीस का भी। मैंने लिया था एक डीलर से, सो थोड़ा सा सो गाइस थोड़े से बैड एक्सपीरियंस की वजह से जो है मैं आपको बता नहीं सकता कितने की कॉस्ट पड़ी है। और जो अभी शूट करते करते रात हो गई यार इस वीडियो को, क्योंकि फ़ोन जो है बार बार हीट कर रहा है, तो हीट की वजह से बार बार कैमरा मोबाइल का कैमरा जो है बंद हो रहा है। एंड इस बटन का यूज़ मैंने बता दिया, ये मोड चेंज करने के लिए बटन, इसको आप दबाएंगे दो तीन सेकंड तक तो आपका कैमरा चालू हो जाएगा, दो तीन सेकंड तक दबा कर रखें तो कैमरा बंद हो जाएगा। एंड ये है टॉप बटन, ये इस गोप्रो का यूज़ ही इसलिए है यार, क्योंकि राइड के दौरान आप जो है बार बार इस पर क्लिक करके मोड चेंज नहीं कर सकते। सो आप सिंपल प्रेस कीजिए, मैंने सेटिंग सेट की हुई है कि अगर मैं इस बटन को प्रेस करूँगा तो मेरा जो है वीडियो मोड चालू हो जाएगा। सो अभी ये वीडियो मोड है, अच्छे से देख सकते हो आप। ये एक बार एक बार दबाए तो दो तीन, दो से तीन सेकंड के अंदर कैमरा चालू हो जाता है आपका। तो ये वीडियो मोड है गाइस, क्वालिटी दिखाई दे रही होगी। अभी थोड़ी सी शाम हो चुकी है, शाम के जो है सात बज चुके हैं और, और कैमरा ये अच्छी परफॉर्मेंस देता है रात में भी, बस इसको थोड़ी सी रोशनी चाहिए होती है। सो अभी हैंड मोबाइल से मैं कुछ इस तरीके का शूट कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता किस तरीके से डिस्प्ले दिखाई दे रही है। गोप्रो से ये व्यू आ रहा है आपका, मैं बैठा हूँ Helmet के ऊपर <laughs> और ये जो है मोबाइल Helmet सेटअप पे लगा हुआ है, तो अच्छे से रिकॉर्ड हो रहा होगा I think. ये जो है कैमरे की लाइट है, मोबाइल कैमरे की लाइट इस गोप्रो पे कैसी पड़ रही होगी वो मुझे दिखाई नहीं दे रहा है फुटेज। सो गाइस ऊपर वाले बटन को दबा कर आप जो है कैमरा चालू कर सकते हैं, दो से तीन सेकंड में चालू हो जाएगा। और ऊपर वाले को ही वन प्रेस कर देंगे, एक बार दबा देंगे तो वीडियो मोड से जो है डायरेक्टली कैमरा ऑफ हो जाएगा। कॉस्ट आपको बता दिया ट्वेंटी टू थाउजेंड मेरे को इस कैमरा की कॉस्ट पड़ी थी, नवंबर दो हज़ार बाईस में मैंने परचेज किया था दिवाली से पहले। सो कैमरा बेस्ट है भाई, अगर आप बिगनर हो तो इससे जो पिछला मॉडल है गो गोप्रो फाइव, आप उसकी तरफ बिल्कुल ना जाए। सो गाइज एक बार जो है दोबारा से कीमत रिपीट, कॉस्ट जो है मैं रिपीट कर देता हूँ। Gopro hero 7 ये रहा आपके सामने, ट्वेंटी टू थाउजेंड इसकी कॉस्ट पड़ी थी। एंड इसके बाद जो है Ulanzi का फ्रेम, जो कैमरा इसके अंदर सेट होता है, Ulanzi का फ्रेम है, अ, अंदर से कुछ ऐसा दिखाई देता है ये फ्रेम। इसकी फ्रेम की कीमत मुझे पड़ी थी नाइन फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। सो फ्रेम का जो आपका डिस्क्रिप्शन में जो है कॉस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं, कॉस्ट देख सकते हैं। और यहाँ से ये लॉक हो जाएगा एंड जो है कैमरा कहीं भी नहीं जाएगा। तो कुछ इस तरीके का दिखता है। साइड से ये आप बटन प्रेस करने के लिए मिल जाता है, ऊपर से बटन प्रेस करने के लिए मिल जाता है, साइड से जो आप आराम से अपने जो है चार्जिंग पोर्ट लगा सकते हैं। ये चार्जिंग पोर्ट है आपका सी टाइप में। और नीचे जो है ये स्पेस जो खाली दिखाई दे रहा है आपको, ये अडप्टर के लिए, अडप्टर ये रहा इसका, ठीक है। अडप्टर जो है इधर से ऐसे निकलेगा एंड ये वायर जो है इधर कैमरे में लगेगी इधर। सो अडप्टर का यूज़ बता देता हूँ। अडप्टर कुछ इस तरीके का दिखता है, गोप्रो की बैजिंग लगी हुई है, इसके साथ में ये सी टाइप चार्जर है और ये थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक है। ये जैक इस, इसका यूज़ बता देता हूँ क्या है। इसका यूज़ है आपके जो है वॉइस माइक के थ्रू वॉइस कन्वर्ट करने का और कैमरे में ट्रांसफ़र करने का, ताकि जो आपकी वॉइस रिकॉर्ड हो सकते हैं। तो इसके लिए आपको mic adapter की ज़रूरत पड़ेगी। थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक है ये, जो है आपका U S B C type charge कर सकते हो इसमें।
एंड चार्ज जो आप डायरेक्टली यहाँ भी कर सकते हो, जैसी आपकी चॉइस है आप वैसे कर सकते हो। यहाँ भी आप डायरेक्टली चार्ज कर सकते हो और यहाँ भी 3.5 पॉइंट mm का जैक है, नॉर्मली लग जाता है। लगने के बाद कुछ इस तरीके दिखाई दे रहा है और ये रहा माइक। तो अभी आप जो भी बोलेंगे वो कैमरे में रिकॉर्ड होगा, लेकिन उसके लिए आपको जो है ये वाली पिन, ये वाली जो सी टाइप की पिन है, नॉर्मल पिन है जो मोबाइल्स में आजकल आ रही है, इसको जो कैमरे में लगाना पड़ेगा। सो इसको सेट करने का तरीका बताता हूँ क्या अडाप्टर को सेट करने का तरीका। आप जो है यहाँ से इस पिन, इस वायर को पास कीजिए फ्रेम के थ्रू। और गाइस एक खास बात और, कैमरा जो है वाटर प्रूफ है। मैंने कभी आज तक इसका वाटर में टेस्ट नहीं किया यार, क्योंकि मैं नहीं चाहता ख़राब हो, बाई चांस हमारी किस्मत रही तो ख़राब भी हो जाएगा। तो कैमरा वैसे वाटर प्रूफ है, मैंने कभी यूज़ नहीं किया। ये गोप्रो का अडाप्टर जो है वाटर प्रूफ नहीं होता, इसको जो है माइक अडाप्टर बोलते हैं, माइक अडाप्टर बोलते हैं, ये वाटर प्रूफ नहीं होता है। अभी जो है मेरे को दिक्कत आ रही है तार को अंदर फंसाने में, तार को कैसे निकालूं। एंड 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 निकलने लग रहा है ये थोड़ा थोड़ा। गाइस ये वायर जो है बहुत हार्ड होती है इसकी, जल्दी से फ्लेक्सिबल नहीं है ना ये, इस तरीके से तो यार जाएगा भी नहीं है। सो गाइस ये कैमरे निकल गया है अडाप्टर। अडाप्टर जो है मैं इसके अंदर फंसा देता हूँ। एंड फंसाने के बाद जो है ये वायर आपकी जो है सीधी सीधी इसके अंदर नहीं लग सकती, सीधी जो है कैमरा के अंदर नहीं लग सकती। कैमरे लगने के लिए आपको जो है वायर को घुमाना पड़ेगा, कुछ इस तरीके से बैंड करना पड़ेगा। शुरू शुरू में जो आप, आप लोग अडाप्टर तो वायर बहुत हार्ड होगी। सो अभी तो ये घूम गई है यार, तिरछी हो गई है, क्योंकि इसको आदत हो गई ना रहने की। सो ऐसे टेढ़ा करके आप इस पिन को लगा सकते हैं। जो भी ये आपका कैमरा तैयार हो गया है, अडाप्टर के थ्रू जो है कैमरा के अंदर जो है आपकी साउंड रिकॉर्ड होगी। 3.5 पॉइंट mm का जैक लगाने के बाद अच्छे से आपका जो है अभी कैमरा सेटअप बिल्कुल तैयार है, बस ये Helmet में लगने की देर है। सो गाइस बटन प्रेस करने के बाद जो आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी। ये रहा। हाँ, गोप्रो में थोड़ा सा एक इशू ये है कि जब आपकी मेमोरी फुल हो जाती है कैमरा की, या फिर धूप में ज़्यादा आपका कैमरा यूज़ हो रहा है, तो कैमरा जो आपका हैंग करने लगता है, मतलब कि डिस्प्ले जो आपको वाइट वाइट हो जाती है कैमरा, मतलब कि कैमरा तो ऑफ रहेगा, डिस्प्ले वाइट रहेगी, मतलब कि डिस्प्ले में पावर आ रही है लेकिन स्क्रीन नहीं आ रही। सो ये आप ध्यान रखना कि इसकी जो है कैपेसिटी ज़्यादा हाई ना हो, Storage ना भरे और ज़्यादा हीट ना हो। हीट होने के बाद ये ऐसा इशू करता है, सभी कैमरों के साथ में होता है।
सो गाइस बार बार मोबाइल हीटिंग की वजह से जो है कैमरा बंद हो रहा था। सो, जितना रिकॉर्ड हुआ और जितना मुझे लगा कि आपको बता देना चाहिए ये ये बेसिक चीज़ें हैं ये ज़रूरी चीज़ें। गोप्रो के बारे में मैंने आपको बता दिया। कॉस्ट दोबारा से बता देता हूँ माइक की कीमत जो Helmet में लगता है डेढ़ सौ से दो सौ रुपये डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। माइक बढ़िया है कोई दिक्कत नहीं है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ। एंड उसके बाद आता है Ulanzi का केस जो मैंने बताया कैमरे का फ्रेम जिसके अंदर अडोप्टर और कैमरा सेट होता है उसकी नाइन फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड जो है कीमत थी वो भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बढ़िया चीज़ है मैं यूज़ करता हूँ। जेनवन है कोई दिक्कत नहीं है। एंड उसके बाद आते हैं कैमरा Gopro Hero 7 इससे पिछला मॉडल जो है नाइन सॉरी फाइव बिल्कुल ही यूज़ मत करना। मेरे हिसाब से बिगनर को ये तो ले लेना चाहिए, बाकी आपके पास पैसा है तो कोई बड़ा भी ले सकते हो ऊँचा मॉडल भी ले सकते हो। तो इसकी बाईस हज़ार रुपये कीमत पड़ी थी तो कीमत अप डाउन होती रहती है, बीस, अठारह। सो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। आप दुकान पे जाके चेक करना, सामने से ऑनलाइन परचेज मत करना, अमेजन से काफ़ी महँगा पड़ता है, ठीक है। कीमत हो गई और अडाप्टर की कीमत जो मैंने वीडियो में नहीं बता पाया, चार हज़ार रुपये उसकी कीमत रहती है। इससे कभी कम नहीं होती, सौ पचास रुपये कम हो जाती है। बाकी अडाप्टर की कीमत जो है चार हज़ार हमेशा रहती है, जो आपकी Sound को कैमरे में डालता है, रिकॉर्ड करता है, ठीक है। आप इतनी स्पेस से अपनी आवाज़ जो है गोप्रो को नहीं दे सकते अगर आप मोटो ब्लॉग कर रहे हैं, क्योंकि अच्छे से आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होगी। नॉर्मली में जैसा कि मैं अभी फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, शांत माहौल में तो गोप्रो अच्छा अच्छे ही परफॉर्मेंस देता है, पर मोटो ब्लॉग में आप विदाउट माइक रिकॉर्ड नहीं कर पाएँगे। तो अडाप्टर की कीमत चार हज़ार रुपये। और वीडियो अच्छी लगे तो गाइस लाइक कर देना, जहाँ तक मुझसे बना मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है। और कोई सवाल आपका रह गया तो कमेंट में डाल देना, कोशिश करूँगा अगली वीडियो बनाऊँ एंड आपके सवाल सारे कवर करूँ। एंड गाइज जो भी था वीडियो में मैंने आपको बता दिया है। एक लास्ट दिखा देता हूँ, ये जो ग्रीन कलर आपको दिखाई दे रहा है ये बोलते हैं माउंट, स्ट्रिप माउंट बोलते हैं इसको। इसके अंदर जो आपका कैमरा अटैच होता है, इसके, इसका भी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, वहां से आप परचेज कर लेना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। और एक अगर आपको बिल्कुल थोड़ी सी भी हेल्प मिली है, आपको अच्छा लगा है वीडियो देख के, तो कमेंट में thank you लिख देना यार। आपके लिए वीडियो बनाई है, मेरा कोई वो नहीं था, हम बनाने का काफ़ी टाइम से आपके कमेंट्स देख रहा था तो मैंने बनाई थी। अगर आपको हेल्प मिली है कुछ ही प्राइस या क्वालिटी वगैरह को लेकर, सो आप जो है कमेंट डाल देना गाइस, भाई छोटा सा कमेंट डाल देना thank you का, भाई हमें जो है बहुत इन्फॉर्मेशन मिली आपकी वीडियो से। सो गाइस अभी के लिए वीडियो करता हूँ and thank you for watching, love you all and support always, bye.